छट पर्व देश के कई राज्यों में मनाया जाता है। छटी मया के प्रसाद में डाब नीम्बू का इस्तमाल होता है। आईए जानते हैं इसके पांच बड़े फाइदे छट का महापर्व बिहार और इसके आसपास के राज्यों में बड़े धुमधाम से मनाया जाता है। च्छटी नहीं लेते हैं कि उन्हें छट पर लंबी च्छटी मिल सके। चड़ परफ पर लोग सूर्य देवता की पूजा करते हैं और उनसे स्वस्थ और सुख्मय जीवन की कामना करते हैं। चट पर्फ पर प्रसाद में कई सीजन फल और सबजियों को प्रसाद के रूप में चढ़ाया जाता है, जिसमें से एक डाब नीमगु भी है, इस डाब नीमगु को खाने से सेहत को फाइदा पहुचता है. डाब नीमगु के पाँच बड़े फाइदे, विटामिन सी का सोर्स छटी मया की पूजा में चढ़ाया जाने वाला डाब नीमगु पॉष्टिक तत्वों से भरपूर होता है. डाब नीमगु में विटामिन सी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे शरीर की रोग प लिकिन बहतर होगी और बालों से जुड़ी समस्याएं भी कम होगी. बोडी डिटॉक्स डाब नीमगु का सेवन शरीर को डिटॉक्स करने का काम करता है. डाब नीमगु हमारे शरीर के विशाक पदार्थ बाहर निकालने का काम करता है, जिससे मेटाबॉलिजम बढ़ता है और वजन कंट्रोल करने में मदद मिलती है. अगर आप वजन कम करने की कोशिश कर रही हैं, तो अपनी डाइट में डाब नीमगु ज़रूर शामिल करें. पाचन को बढ़ावा छट महापर्व के प्रसाद में इस्तमाल होने वाला डाब नीमगु विटामिन C के साथ फाइ जाइम बनते हैं तो डाइजेशन में मदद करते हैं. हार्ट के लिए फाइदे मन्द डाब नीमगु में मौझूद पोटैशियम और मैगनेशियम दिल के स्वास्थ को सुधाने में मदद करता है और शरीर में बलड प्रेशर को कंट्रोल करता है. वजन कंट्रोल डाब नी प्रश्रोल करने में मदद कर सकता है। इसके सेवन से शारिरिक और मानसिक ताजगी महसूस होगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आशा है। आपको वीडियो पसंद आई होगी। सला सहित यह वीडियो केवल सामान्य जानकारी के लिए है। अधित जानकारी के लिए हमेशा किसी विशेशग्य या अपने चिकितसक से परामर्श करें।